गोविली कल्यान तस्यिल में एक ठोटा सा गाव है जहाँ पे देड़ हजार लोग रहते हैं इस गाव में किसी जमाने में 10 साल पहले 10-12 साल पहले कोई एजुकिशन सिस्टम नहीं थी यहाँ पे सात वी पास होने के बाद दृजजीक के सिकुल चार क्रिमिये डिसेंस पे दा और उसके बाद कॉलेज था 12-52 पे तो यहाँ से साती पास होने लड़की लोग चार कुमिये डिसे पे नहीं जाए पत दीवान दसाइए वहले साल 2004 में यहाँ पर जिवन दिव शेशनिक संवस्ता उन्होंने यहाँ पर केजिस से लेके पीजी तक एजो किसी सिटम में शुरू कियी 2006 में जब मैंने कॉलेज जॉइंट किया तो कॉलेज जॉइंट करें मकसद था कि रूलर रेरे में काम करना जो भाग है यहाँ पर क पर काम करना जगोरी है करना जब में यहाँ तो मुझे इससे समझ दें में आया कि यह पे लड़कियों के लिए बहुत वैल्यू काम है ल्ड़कियों को कोई सपोट मिलना चाहिए उतना सपोट नहीं मिलता है अनको हमेशा कमदोर संभजहता है तो मुझे यह साझा कि ने लड़की लोग कमदोर नहीं होती है वो जो अच्छा करती है अपने यह जनम देती है अपने पाली पॉस expert करती है के बाद आपनों जिंद की मअपनी मरने तक हमारे साथ रहती है इसकोती इसके कम जूर हो सकती है हमेरे को ради benim वेट लिटिंग में हो फिफिम हीं तो मैं सोचा है कि जो ड़को HOW शीन डिवन दिंग नो राइगे लड़की कहीं भी जाए तो उसको कोई कमजोर नहीं समझें, कई पर कुछ प्रॉड़म आये, कोई लड़ाई जड़ा हो, तो वो कुछ पॉल कर सकें, या कि बचलों कोई पैसेवले घर से नहीं है, सब रूलरी रह से, सब गरीब घर से हैं, तो सबसे बड़ी बार यह है कि अ आठा लड़के लोग, लड़के लोगों को गवर्मेंट जॉब मिला है, तो अभी तक हमारी चार लड़के लोग रेल्वे में जॉब कर रही है, पुलिस में हमारे तीन से चार लड़के लोग है, मारास्टा गवर्मेंट में क्लास औन होपिसर है कोई, एक लड़के हमारी पार्टिल करके में जब 2006 में कॉलेज जोइन किया था तो मैंने हमेशे सोचता था कुछ तो बदलाव आए और कुछ तो इनिविटिव काम किया जाए और स्पोर्ट्स में हम लोग यही चाहते है कि हमारी कोई हमारी लड़की लोग नेशनल में डिस्टिक कॉंपडिशन में स्टेट कॉंपडिशन में नेशनल कॉंपडिशन में इंटरेशनल कॉंपडिशन में हो सके तो अलम्पिक कॉंपडिशन में जाए वहां पर पार्टिसेपेशन करें वहां पर मिडल जितें और कॉलेज का नाम रोशन करें हमारे गाव का नाम रोशन करें औ यह हम लोग चाहते हैं, यह हमरी इच्छा है. यह हमरी इच्छा है.